नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। भ्रष्टाचार और सरकारी कार्यों में किसी की दखलंदाजी को लेकर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर सहित भाजपा जजपा के गठबंधन के कई नेताओं द्वारा किए गए दावों की पोल करनाल नगर निगम में खुलती हुई नजर आ रही है। जी हां, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जो प्रदेश के मुखिया होने के साथ साथ करनाल के विधायक भी हैं और यहां उनका हमेशा आना जाना लगा रहता है। बावजूद इसके प्रदेश के मुखिया के नाक के नीचे ही करनाल नगर निगम में कई ऐसे काम हो रहे हैं जो सरकारी निर्देशों को धत्ता बताते हुए निगम की कार्य प्रणाली की पोल खोल रहे हैं। और सीएम सिटी जो स्वच्छता के मामले में हाल ही में देश में चौथे नंबर पर आया है, उसकी शान में बट्टा लगा रहे हैं। आपको बता दें कि सीएम सिटी में बेहद हैरान कर देने वाला यह एक मामला सामने आया है। आरक्षित महिला सीटों पर भी पुरुष ही पार्षद है। जी हां, करनाल में चुनी गई महिला पार्षद की जगह पतियों एवं रिश्तेदारों ने ले रखी है। निगम की बैठक तक में महिला पार्षद के पति व उनके रिश्तेदार हिस्सा ले रहे हैं। बताया तो यह भी जा रहा है कि अधिकारियों व कर्मचारियों पर भी पार्षद पतियों और उनके रिश्तेदारों का रोब है। उनका इतना रोब है कि लोगों को काम कराने के लिए भी महिला पार्षदों के पतियों व उनके रिश्तेदारों से कई बार गुजारिश करनी पड़ती है। आपको यह भी बता दें कि करनाल नगर निगम की जब भी बैठक का आयोजन किया जाता है तो उसमें महिला पार्षदों की जगह उनके पति या अन्य रिश्तेदार शामिल होते हैं। अब सवाल यह उठता है, क्या सरकार का ऐसा कोई प्रोटोकॉल है जिसके तहत महिला पार्षदों की जगह उनके पति एवं अन्य रिश्तेदार निगम की महत्वपूर्ण बैठकों में हिस्सा ले सके? अगर नहीं तो यह खेल किसकी शय पर चल रहा है? यहां यह भी एक बड़ा सवाल उठता है कि क्या अधिकारियों और प्रशासन की मिली भगत से ऐसा हो रहा है? आखिर किसके इशारों से यह काम हो रहा है? यहां हैरान करने वाली बात तो यह भी है कि कई महिला पार्षदों को उनके वार्ड में कराए गए कार्यों की ही जानकारी नहीं है।
वहीं बताते चले कि आज मंगलवार को विकास सदन में नगर निगम हाउस के बजट की बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें पार्षद नीलम नोतना के रिश्तेदार भूपेंद्र नोतना के अलावा कई अन्य महिला पार्षदों के रिश्तेदारों ने हिस्सा लिया। इस संबंध में कैमरे के सामने ना आते हुए कुछ पार्षदों ने यही कहा कि महिला पार्षदों को सदन में सही से बोलना नहीं आता है, जिससे उनके पति व उनके रिश्तेदार वार्ड की समस्याओं को सदन के पटल पर रखते हैं। हालांकि सदन में नेम प्लेट पार्षद के नाम की होती है, लेकिन बैठा उनका रिश्तेदार होता है। वहीं जब इस संबंध में निगम कमिश्नर विक्रम यादव से यह पूछा गया कि क्या मनोनीत पार्षद की जगह उनका पति या अन्य रिश्तेदार सदन की कार्यवाही में मनोनीत पार्षद की कुर्सी पर बैठकर अधिकारियों से सवाल जवाब कर सकता है, तो उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि ऐसा नहीं है। मनोनीत पार्षदों के रिश्तेदारों के लिए निगम हाउस में पीछे कुर्सियां लगाई गई हैं, जहां बैठकर वह सिर्फ सदन में चल रही कार्यवाही को देख सकते हैं। अधिकारियों से सवाल जवाब करने का अधिकार प्रोटोकॉल के तहत मनोनीत पार्षद को ही है।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।